हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों मैं आप लोगों से बात करने आया हूँ, बहुत छोटी सी बात आप लोगों को बताने वाला हूँ बहुत कम समय में, पर मेरी बात जरूर सुनना। ये हर उस स्टूडेंट के लिए है ये वीडियो जिसका may'22 में एग्जाम है। दोस्तों एग्जाम को आप लोगों को I am very sure आप लोगों के हाथ में काउंट है कि आप लोगों के एग्जाम को कितने दिन बचे हैं, पर अगर आप मान लो ग्रुप 1 से शुरू कर रहे हो तो आपके एग्जाम को लगभग 40 दिन बचे हुए हैं। अब ये जो 40 दिन आपके एग्जाम के लिए बचे हुए हैं, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो मेरे को मैसेज करते हैं। वैसे तो बहुत सारे बच्चे नहीं मैसेज कर रहे हैं जो शायद पढ़ाई कर रहे हैं, पर बहुत सारे बच्चे जो मेरे को मैसेज करते हैं वो लोग कहीं ना कहीं डिमोटिवेट हो गए, कहीं ना कहीं उनको अपना प्लान समझ नहीं आ रहा है, कहीं वो अपने प्लान के बहुत पीछे चल रहे हैं या एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स उनके साथ हो रहा है और उनको ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। तो दोस्त मैं आप लोगों को बता दूं, ये चीज आपको हमेशा अपने दिमाग में अपने आप को याद दिलाना पड़ेगा कि सीए का जो एग्जाम है ना, वो कभी भी सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के बारे में नहीं है। मतलब अगर आप सिर्फ बुक लेकर के पढ़ रहे हो, सारे कॉन्सेप्ट समझ जा रहे हो, उससे आपका एग्जाम क्लियर नहीं होगा। ये जो आखिरी के 40-45 दिन होंगे ना, ये आप लोगों के लिए सबसे डिफिकल्ट पार्ट होगा। ये सबसे डिफिकल्ट पार्ट इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पे आपको कभी हेल्थ का इशू आएगा, कभी आपकी इमोशनल स्टेबिलिटी का इशू आएगा, और अगर सब कुछ सही रहा तो कभी पढ़ाई वैसे ही नहीं हो रही है इस चीज का इशू आएगा, और ये 100 तरह के और इश्यूज आते रहेंगे। क्योंकि अगर आप सोचो ये इशू ना हो तो आपने कौन सा ऐसा सब्जेक्ट पढ़ा है जिसमें आपने ऐसा रॉकेट साइंस वाली कोई चीज पढ़ ली है जिससे आपको एकदम ही समझ नहीं आ रहा है, एकदम ही आपका दिमाग हिल गया? ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने जो भी सब्जेक्ट पढ़ा, जितना भी पढ़ा, हमको कहीं ना कहीं चीजें बहुत हद तक समझ आ गई, कम से कम इतनी तो समझ आ जाए आ गई कि पास हो जाएंगे। पर फिर भी ये खेल डिफिकल्ट क्यों है? क्योंकि इस खेल में सिर्फ पढ़ाई के अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसमें हमको जीतना है, और उसमें सबसे बड़ा चीज आता है अपने इमोशन और हेल्थ को कंट्रोल में रखना। तो अभी जितनी भी आपको लाइफ में अगर कोई आपके नेगेटिविटी आ रही है, आपको मोटिवेशन की कमी है, तो please understand that the source of motivation for everyone can be different. मेरे लिए मेरा सोर्स ऑफ मोटिवेशन एक ही था कि मैं फेल हो जाऊंगा अगर मैं नहीं पढ़ूंगा तो। मेरे पास ये प्रेशर था, मैं मन में ये सोचता था कि मैं फेल हो जाऊंगा अगर मैं नहीं पढ़ूंगा। मैं कभी भी ये नहीं सोचता था कि थोड़ा और पढ़ ले शुभम रैंक आ जाएगी, क्योंकि the moment you start thinking of a rank you get a lot of pressure in your head, and उस प्रेशर में जो परफॉर्म कर लेता है वो परफॉर्म कर लेता है, बट मैं वैसे प्रेशर में परफॉर्म कर लेता हूँ, बट मेरे को लगा रैंक के प्रेशर मेरे को अगर आएगा ना तो मैं एक टाइम पे गिव अप कर देता। मान लो अगर मैं सुबह 7 से 8 बजे, शाम के 8 बजे तक पढ़ रहा हूँ, मैंने पढ़ लिया, उसके बाद मेरे को और अगर दो, दो घंटा पढ़ना है, मैं ये सोच रहा हूँ रैंक के लिए पढ़ना है, तो मैं बोलूंगा छोड़ना यार, पास हो जा, बड़ी बात है। क्योंकि सर आप जिस दिन एग्जाम हॉल में जाओगे ना, आपके मन में सिर्फ यही रहेगा कि पास हो जा बड़ी बात है, आपको रैंक वगैरह नहीं चाहिए। पर, पर अगर आप लोग रैंक का प्रेशर लोगे ना तो आप नहीं कर पाओगे। पर ऑन the contrary अगर आप पास का प्रेशर लोगे कि यार मेरे को पास होना है और पास होने के लिए जो मैं कर रहा हूँ इतना तो मेरे को करना ही पड़ेगा, अगर मैं सोच रहा हूँ एमटीपी करूँ या ना करूँ, अपने आप को बोलो पास होने के लिए एमटीपी करना पड़ेगा, आप टाइम निकाल के करोगे। पर मेरा पॉइंट ये है, अगले 40 दिन में मोटिवेशन जो है थोड़ा सा अंदर से डेवलप करो, अपने आप से रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखो। कभी ना कभी आपको ऐसा लग सकता है कि आप एडिक्वेट नहीं कर रहे हो, इनफ नहीं कर रहे हो। At that point in time you need to talk to people, talk to a friend of yours who is probably feeling better, feeling the way you are doing. But मैं आपको सबके बिहाफ में एक चीज बता देना चाहता हूं कि अगले 40 दिन में 4 दिन तो ऐसे होंगे जहां पे आपकी इफेक्टिव प्रोडक्टिविटी, आपका इफेक्टिविटी, ये सब चीजें हिट खाएगी, आप हैम्पर होगी और आप नहीं कर पाएंगे। And I think that should be absolutely fine, because यार ये तो, ये तो इतना तो लॉस होता ही है ना। पर at the same time you have to understand, ये 40 दिन में बेटा तुम जितना, जितना बेस्ट अपना परफॉर्म करोगे ना, उतनी आपकी जिंदगी आगे संवर जाएगी। और ये कंपाउंडिंग इफेक्ट है दोस्त। कंपाउंडिंग इफेक्ट मतलब क्या, अभी आप लोग समझो अगर 40 दिन में एक दिन भी वेस्ट हो रहा है ना, उसका जो इंपैक्ट आएगा आपके रिजल्ट पे, उसके वजह से जो लॉसेस होंगे वो बहुत बड़ा है। एट द सेम टाइम जब लोगों का लॉस हो रहा है उस समय पे अगर आपने अपने आप को होल्ड ऑन करके, अपने थॉट्स को एक जगह टिका करके, आपने अपना मन लगा करके, सारी चीजें हटा करके अगर आपने पढ़ाई कर ली ना दोस्त, और अगर, अगर आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं, एक ग्रुप दे रहे हैं, सेकंड ग्रुप दे रहे हैं, बोथ ग्रुप दे रहे हैं, जो भी अगर आप दे रहे हैं वो अगर एक बार में क्लियर हो गए ना, तो आपका ये जो पार्ट है पूरा, ये अगली बार आपको देखने नहीं मिलेगा। मतलब ये इस तरह का वीडियो आपको अगली बार नहीं देखना पड़ेगा। और दूसरा, जब रिजल्ट पॉजिटिव आते हैं तो ऑब्वियसली सीवी पे भी इंपैक्ट होगा। तो मेरा ये कहना है कि अगले 40 दिन में दोस्त आप जितना फ्रंट फुट पे खेल करके जितना बेस्ट अपना दे सकते हो, ये आपको देना ही होगा दोस्त। क्योंकि दोस्त आप मानो या ना मानो, पढ़ाई ना सबसे इजी काम होता है। अब आप पढ़ाई करके आप जितना अच्छा पढ़ोगे, जितना अच्छा स्कोर करोगे, उतने अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे आपको। पर आगे चल करके जब आप सीए क्लियर कर जाओगे ना, जब जॉब में जाओगे, तो जॉब में ऐसा नहीं होगा कि जितनी आप मेहनत कर रहे हो उतना आपको रिवॉर्ड मिल रहा है, जितना आप मेहनत कर रहे हो उतना आपको प्रमोशन मिल रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। तो अभी अगर आपको बहुत अच्छी सैलरी और बहुत अच्छा करियर बनाना है या नहीं करना है, सब छोड़ो, ये जो, जो फेज है ना इसको खत्म करना है, whatever your requirement is, you have to give your super best in the next coming whatever 35, 40, 30 days according to your exam, whatever is left. ये सबसे गोल्डन पीरियड है दोस्त। आज तक की सारी गलती जो आपने की है ना, सारी रिवर्स हो सकती है। जितनी भी गलतियां आपने की है ना, वो सारी गलती रिवर्स हो सकती है। हाँ, बहुत बड़ी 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 गलती रिवर्स नहीं हो सकती, पर मैं वो नहीं सोचना चाहता। मैं ये सोचना चाहता हूँ, मैंने आज तक जो भी गलती की, अगर मैंने कोई गलत क्लासेस ली, अगर मैंने कोई गलत नोट्स लिया, अगर मैंने कोई गलत कॉन्सेप्ट पढ़ लिया, अगर मैंने कोई गलत नोट्स खुद के बना लिए, सारी चीजें समेटी जा सकती है अब। पर इसके कुछ दिन बाद बहुत लेट हो जाएगा, इसके कुछ दिन बाद बहुत लेट हो जाएगा। तो guys, now is the time, give your best. I don't know if this video added a lot of value for you, but I am sure that जिन भी बच्चों को, अगर एक भी बच्चे को ये सुनने की जरूरत थी, तो मेरे को आपको ये कहना था कि बेटा फाड़ देना इस बार, ठीक है। कमेंट पे अपने लिए अपने दिल से लिख करके जाओ, I will give my best in this exam. और सर जब लिखोगे ना, दिल से आने देना, झूठ नहीं लिखना, दिल से आने देना। और जब लिखोगे ना तो उसको फील करना, अपना 100% देना है और बाकी भगवान है और माँ है, दोनों संभाल लेंगे, अपने को और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। This is CA Shubham Singhal guys signing off. I will see you in the next video. Do make sure that you stay here so that I keep bringing more such content for you, ताकि आपको हेल्प होते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.